राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Nitin DeoL में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूं में आखिरी सिंचाई हम हमें कब करनी चाहिए, गेहूं में लास्ट पानी हमें कब देना चाहिए, इसके बारे में मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं। क्योंकि कुछ किसान भाइयों को दिक्कत ये आ रही है कि उनकी जो गेहूं की बालियां हैं वह 20 से 30 परसेंट तक निकल आई हैं। अब वे परेशान हो रहे हैं कि उन्हें पानी अपनी गेहूं की फसल में लगाना चाहिए या फिर नहीं लगाना चाहिए। कई किसान भाइयों के कमेंट आ चुके हैं, कई किसान भाइयों के मैसेज मुझे WhatsApp पर और टेलीग्राम पर मिल चुके हैं, जिनमें वो पूछ रहे हैं कि उनके आस पड़ोसी जो किसान भाई हैं वे कहना है कि अभी आप पानी ना लगाएं, क्योंकि यदि बालियां निकलने पर आप पानी देते हैं तो आपकी जो गेहूं की फसल है वह नीचे चली जाएगी। तो आप सभी के जो प्रश्न हैं उनके बारे में मुझे ये वीडियो बना करके देनी पड़ रही है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो को आप पूरा देखें तभी आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। मैं इसमें आपको बताऊंगा कि आप किस टाइम पर आपको लास्ट पानी देना चाहिए और किस टाइम पर आपको लास्ट पानी नहीं देना चाहिए। किसान भाई, यदि आपके कुछ प्रश्न है, आपके कुछ कमेंट है, तो आप at the rate Nitin Deol या फिर हैश टैग Nitin Deol करके अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। टेलीग्राम पर आप मुझे मैसेज करेंगे तो उसका जवाब मैं बहुत जल्द देने की कोशिश करूंगा। लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं आज के टॉपिक की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं किसान भाइयों कि जो लास्ट सिंचाई हमें करनी है उसका आपको कुछ खास बातों को आपको ध्यान रखना है। एक तो एक आप ये अपने खेत के अंदर ये चेक कर लीजिए कि आपके खेत के अंदर जो मिट्टी है वह नमी उसके अंदर बनी हुई है अभी तक या फिर नमी इस समय, इस समय पर ख़त्म हो गई है। इसके लिए तरीका यह है कि आपको अपने खेत की लगभग एक इंच नीचे की मिट्टी निकाल करके ले लेनी है और उसका लड्डू बना करके देखिए। यदि लड्डू अभी भी बन रहा है तो आपको सिंचाई नहीं करनी है, आपके खेत के अंदर अभी नमी है, अभी खेत को या आपके गेहूं को पानी की आवश्यकता नहीं है। दूसरा किसान भाइयों, जब तक आपके खेत के अंदर 40 से लेके 50 परसेंट तक बालियां निकल करके ना आ जाएं तब तक आपको सिंचाई करनी है। यानी कि लास्ट सिंचाई आपको तब करनी है जब आपकी गेहूं की फसल की लगभग 50 परसेंट बालियां निकल करके बाहर आ जाती हैं, उस समय पर आप अपनी गेहूं की लास्ट सिंचाई कीजिए। वजह क्या है, क्योंकि किसान भाई यदि आपकी गेहूं की फसल के अंदर बालियां निकल रही हैं उस समय पर यदि पानी का सताव हो जाता है, पानी की कमी हो जाती है, तो हमारा जो गेहूं का दाना होता है वह पिचक जाता है, सिकुड़ जाता है। ऊपर से किसान भाइयों आपकी जो गेहूं की बालियां होंगी वह आपको मोटी दिखाई देंगी, काफी अच्छी दिखाई देंगी, लेकिन अंदर से जो उनके दाने होंगे वह सिकुड़े हुए होंगे और दाने बहुत पतले से और बारीक से रह जाएंगे। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि अपनी गेहूं की फसल की जो एक बाली है उस बाली को आप लें, उसको न खोलें, उसके अंदर से दाने निकाल करके देखिए कि क्या दाने का जो साइज है वह पूरा भरा हुआ है या फिर वह सिकड़ा हुआ है, चुमड़ा हुआ सा है। यदि दाना आपका पूरा फूला हुआ है तब तो अभी आप पानी ना दें, दो चार दिन का आप वेट करें उसके बाद पानी दें। और यदि दाने का जो आप साइज है वह पिचक चुका है, सिकुड़ चुका है, तो आपको पानी जरूर देना है। और किसानों इस बात को तो आप ध्यान रख लीजिए, गांठ बांध लीजिए कि जिस समय तक आपकी गेहूं की फसल के अंदर पचास परसेंट बालियां आए उस समय पर आपको एक पानी अपनी गेहूं की फसल को जरूर देना है। और यदि आपकी समझ में नहीं आ रहा है कि पानी दें या ना दें तो आप अपने खेत की एक वीडियो बना करके कुछ फोटो खींच करके मुझे टेलीग्राम पर या WhatsApp कर सकते हैं। मैं तुरंत आपको बताऊंगा कि आपको इस समय पर पानी देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए। लास्ट पानी देने का किसान भाई बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है हमारी गेहूं की फसल के अंदर, क्योंकि इससे पहले हम बहुत सारे पानी दे चुके हैं, बहुत सारे स्प्रे कर चुके हैं, बहुत सारे खाद डाल चुके हैं, उन सभी का जो रिजल्ट है यहाँ पर आकर के जीरो हो जाएगा यदि आपने आखिरी पानी समय से नहीं दिया। तो उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम जी।